अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूँ शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम भविष्य दर्पण। तो आज के भविष्य दर्पण कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। अंग्रेजी नववर्ष 2023 के आने में मात्र 33 दिन ही शेष बचे हैं। ऐसे में सारे संसार एवं मीडिया जगत में, ज्योतिष जगत में फ्रांसीसी ज्योतिषवेत्ता नैस्त्रेदमस की उन भविष्यवाणियों की चर्चा अब जोर शोर से होने लगी है, जिसमें उन्होंने वर्ष 2023 के लिए पाँच बड़ी महाघटनाओं के घटने की भविष्यवाणी की थी। महाघटना हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि उनकी भविष्यवाणी पर यदि विश्वास किया जाए तो वर्ष 2023 में कोई छोटा मोटा संकट नहीं, अपितु मानव सभ्यता के विनाश होने की सीधी सीधी आशंका लग रही है। तो चलिए नैस्त्रेदमस की पहली भविष्यवाणी का वर्णन करते हैं। सैकड़ों वर्ष पूर्व नैस्त्रेदमस ने लिख दिया था कि वर्ष 2023 में रोटी का सबसे बड़ा संकट खड़ा हो जाएगा और मनुष्य मनुष्य को ही खाने लगेगा। उनकी ये बात सत्य भी प्रतीत हो रही है क्योंकि रूस यूक्रेन युद्ध का एक वर्ष होने को आया है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यूक्रेन गेहूँ का सबसे बड़ा उत्पादक देश है और युद्ध के दौरान विश्व में गेहूँ की सप्लाई पर बुरा प्रभाव पड़ा है। यदि रूस इस सप्लाई को रास्ता देने में बाधा बनता है तो पूरे संसार में खाद्यान्न का संकट खड़ा हो जाएगा। तो आदमी आदमी को खा जाएँगे वाली भविष्यवाणी को यदि गंभीर अर्थों में समझें तो यदि रूस ने यूक्रेन पर परमाणु से हमला कर दिया, परमाणु बम से हमला कर दिया, जिसकी आशंका अधिक लग रही है, तो ऐसी स्थिति में पूरे संसार में भूखमरी की स्थिति आ सकती है। 2023 की nostradamus की भविष्यवाणी के अनुसार आर्थिक संकट अभी और भी बढ़ सकता है। ग्लोबल वार्मिंग का संकट तो कोई नई बात नहीं है, लेकिन nostradamus ने अपनी भविष्यवाणी में लिखा है कि सूरज चमकेगा और समुद्र की मछलियाँ उबल जाएँगी। nostradamus की इस भविष्यवाणी की व्याख्या गर्मी के बढ़ने के कारण समुद्र के जलस्तर में जो वृद्धि होगी उससे की जा रही है। nostradamus की भविष्यवाणी से माना जा रहा है कि 2023 वह वर्ष हो सकता है जिसमें तापमान में खतरनाक वृद्धि देखी जाएगी, क्योंकि वर्ष 2022 में गर्मी का ट्रेंड यूरोप जैसे ठंडे देशों में भी खतरनाक देखने को मिला है।
nostradamus की भविष्यवाणी के अनुसार 2023 में वह लोग भी खड़े होंगे जिनका दमन किया जाता रहा है। उन्होंने लिखा है, महान परिवर्तन होंगे, भयानक भयावहता और प्रतिशोध देखेंगे। व्याख्या करने वालों का कहना है कि nostradamus 2023 में गृह युद्ध की बात कर रहे हैं, यद्यपि उन्होंने किसी देश का नाम नहीं लिया है। माना जा रहा है कि कॉस्ट ऑफ लिविंग क्राइसिस से कई स्थानों पर लोगों के धैर्य का बाँध टूट सकता है और लोग खाने के लिए आपस में भिड़ सकते हैं। वहीं कुछ का मानना यह है कि अमीरों के विरुद्ध गरीबों का युद्ध होगा। वहीं कई लोग इसे ईरान और पाकिस्तान में होने वाले प्रदर्शनों के गृह युद्ध में बदलने की संभावना से भी जोड़कर देख रहे हैं। 2023 के लिए nostradamus ने एक बड़े युद्ध की भविष्यवाणी की है। लोगों का मानना है कि रूस यूक्रेन का युद्ध ही 2023 में तीसरे विश्व युद्ध का रूप ले सकता है और संसार के लिए विनाशकारी सिद्ध हो सकता है। nostradamus ने इस भविष्यवाणी में कहा है, सात महीने तक महान युद्ध, बुरे कामों से मरे लोग। nostradamus की भविष्यवाणी की व्याख्या करने वाले लोग मान रहे हैं कि यूक्रेन के युद्ध में अगर रूस ने परमाणु बम का प्रयोग किया तो तीसरा विश्व युद्ध आरंभ हो जाएगा। इस भविष्यवाणी में उन्होंने कहा है कि युद्ध से फ्रांस का शहर रुआन सुरक्षित रहेगा, किंतु पेरिस पर संकट खड़ा होगा। nostradamus ने अपनी एक भविष्यवाणी में भी कहा है, शाही भवन पर आकाशीय आग। nostradamus की इस भविष्यवाणी की व्याख्या लोग अपनी अपनी सुविधा के अनुसार कर रहे हैं। कुछ का मानना है कि एक सभ्यता समाप्त हो जाएगी और उसी की राख से नई सभ्यता का जन्म होगा। वहीं कुछ का मानना है कि ये दुनिया के अंत को दिखाता है, क्योंकि कई धार्मिक ग्रंथों में भी दुनिया के अंत को आग के साथ जोड़कर देखा गया है। nostradamus ने अपनी भविष्यवाणी में मंगल ग्रह का वर्णन किया है। nostradamus ने कहा है, मंगल पर रोशनी गिर रही है। कुछ लोग इसकी व्याख्या इंसानों के मंगल ग्रह पर जाने से देख रहे हैं। स्पेस एक्स सीईओ एलन मस्क लंबे समय से कहते रहे हैं कि इंसान दो हज़ार उनतीस तक मंगल पर निवास करने लगेगा। लोगों का मानना है कि 2023 में मंगल ग्रह से जुड़ा कोई जरूरी मिशन लॉन्च किया जा सकता है। तो दर्शकों, 2023 को लेकर के nostradamus ने क्या भविष्यवाणी की है, इसका वर्णन हमने आपके सामने कर दिया। इसकी व्याख्या आप अपने अनुसार भी कर सकते हैं। आशा है आपको हमारा ये कंटेंट अच्छा लगा होगा। तो दर्शकों, ये था nostradamus की भविष्यवाणी का वो वर्णन जो उन्होंने 2023 के लिए बहुत पहले ही कर दिया था। उन्होंने भविष्य की झलक दिखला दी है। उनका ये भी कहना है कि 2023 में ऐसा भी हो सकता है कि मानव सभ्यता समाप्त हो जाए। यदि परमाणु हमले की शुरुआत किसी भी देश द्वारा होती है तो फिर ये श्रृंखला रुकने वाली नहीं है, और यदि ऐसा हुआ तो मानव सभ्यता समाप्त हो जाएगी।
आपको हमारा ये प्रयास यदि अच्छा लगा तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हम आपके साथ बने रहेंगे और दिखाते रहेंगे भविष्य दर्पण के माध्यम से आपको भविष्य में होने वाली घटनाओं की झांकी। धन्यवाद हमें इतना बहुमूल्य समय प्रदान करने के लिए। आपने हमारा CHANNEL देखा और इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब किया, उसके लिए हम आपके हृदय से आभारी हैं। नमस्कार।